हेलो स्टूडेंट्स एकसेस 7.8 में हम क्या कर रहें हैं? लीमिट ऐज़े सम तो हमें कुछ कोश्चन्स आते हैं इंतिग्रेशन की फोम में जिसमें आपको इस तरह से लेमिट्स दी जाती है limits हमने plus 1 class में तो की थी लेकिन यहां integration की limits कुछ अलग है जो निचे है उसको lower limit जैसे A है इसको हम lower limit बोलेंगे और B को upper क्योंकि उपर है न तो B है upper limit इसकी definition के coding यह बन जाता है limit as tend to 0 as tend to 0 का मतलब है जो h है वो 0 को tend कर रहा है इसका मतलब यह नहीं है कि h 0 है 0 के भोत pass है pass का मतलब यह हो सकता है 0 के pass है तो 0.99 भी हो सकता है ठीक है या 1.01 0 के pass है तो 0.001 भी हो सकता है यानि 0 से थोड़ा सा छोटा या 0 से बड़ा हो सकता है 0 यह है तो 0 के बिल्कुल pass में 0 से कुछ बड़ा यानि इसकी right में भी हो सकते हैं जिसे हम right hand limit से करते हैं और left में भी हो सकते हैं left hand limit से जो करते हैं तो ठीक है तो यह h tend to 0 h h क्या है इसमें h होगा b minus a by n where b upper limit और a क्या है lower limit है ठीक है यहां से हम निकालने तो n h n मतलब यह n तक जा रही है n h by b minus a ठीक है तो यह है formula इसको निकालने का limit as a sum वैसे तो हम integration निकाल सकते हैं कि integration तो हम कोई भी method से जो हमने अभी तक method किये हैं उन से निकाल सकते हैं जो हमने formula किये हैं या integration by part partial fraction इन सब से integration निकालके फिर उसमें limit put करके हम निकाल सकते हैं लेकिन ह हमें बेसिकली अगर बोल दिया limit as sum निकालिये तो यह इस तरह का रूल है जैसे हम first principle करते थे प्लस वन ग्लास में तो यह इसका definition है limit as tend to 0 hf a, a क्या है lower limit as में f a plus h, h क्या है जो 0 को tend कर रहा है 0 नहीं है विसे a plus h, fa plus n minus 1 h इसमें use होने वाले कुछ simple rule है जो हमने पहले भी कियो है 1 plus 2 plus 3 plus n तक यह क्या होता है n, n plus 1 by 2 इसका rule यह होता है लेकि mostly हमें जो questions में n minus 1 तक जाएंगी क्योंकि definition में n minus 1 तक है न तो n minus 1 तक जाएंगी तो हमारा rule क्या बन जाएगा यहाँ n की जंग है यहाँ n है तो n की जंगे n minus 1 हो जाएगा तो n minus 1 अगर यहाँ n minus 1 put करें n की जंगे n minus 1 plus 1 तो 1 से 1 cancel तो हम जो rule यहाँ इसके लिए use करेंगे वो बन जाएगा n minus 1 n by 2 ऐसे ही 1 square plus 2 square plus 3 square से लेकि n square का rule क्या होता है n n plus 1 by n plus 1 2n plus 1 by 6 लेकिन हमारी definition के coding हम n minus 1 तक जाएगे तो यह इतना rule क्या बन जाएगा n को replace करना है n minus 1 से तो जो बन जाएगा n minus 1 n minus 1 इसकी जंगे रखेंगे n minus 1 plus 1 2 2 की गुना करेंगे n minus 1 से तो 2n minus 2 plus 1 by 6 जो की बन जाएगा n minus 1 n 2n minus 1 लेको 2 minus 2 plus 1 है न minus 1 by 6 तो यह जो है इसका formula यूज होगा बार बार exercise में यह बहुत यूज होने वाला है limit x tend to 0 यह अगर e x minus 1 by x है यानि जो एंगर x यहां है सेम यहां है ठीक है और limit इसी को 0 को टेंट कर दी है तो इसकी limit क्या होती है 1 यह rule भी आपको इसमें यूज होगा एक हमने gp series में किया था gp series क्या होती है a a r a r square जिसमें common ratio same हो ठीक है common ratio same हो वो gp series होती है उसमें अगर इन सभी terms का sum करें तो sum of n terms जो हमने plus 1 में 9 chapter में किया था वो क्या है क्या rule होता है उसका a a क्या है first term r है common ratio तो common ratio की power n minus 1 by r minus 1 यह rule भी इसमें यूज होगा तो हमने वो सभी rule discuss care कर लिये हैं जो इसके अंदर use होने वाले हैं तो इसका question जो है first exercise का वो क्या है first question है a to b x t x यह है first question इसका ठीक है अब a to b x t x है तो अगर हम definition लिखें definition जो हमने अभी की थी a to b f x t x equal to limit h 10 to 0 h f a plus f a plus h plus f a plus 2 h से लेके f a plus n minus 1 h ठीक है यह definition है और a क्या है इसमें a ही है ठीक है अगर हम यहां से n निकाले n का rule क्या है B minus a by h का rule है h का b minus a by n है rule और यहां से यह बन जाता है n h n h क्या जाता है b minus a तो n h क्या रेने वाल है इसमें b minus a ही रेने वाल है क्योंकि a और b में ही दिया उए इसमें कोई numbering में नहीं दिया हुा तो तो से पहले हमें यहां देखो यह fx क्या है अगर इससे compare करें तो fx कितना है x है fx equal to x तो question में हमें fa चाहिए fa क्या हो जाएगा x की जंगे a रखेंगे a फिर हमें fa plus h की requirement है तो वो क्या हो जाएगा यहां पर x की जंगे क्या रखेंगे a plus h f a plus 2h कितना हो जाएगा यह बन जाएगा a plus 2h क्योंकि fx जो है वो x है इस x की तो a plus 2h आ जाएगा ऐसे ही last में fa plus n minus 1h क्या होगा वो हो जाएगा a plus n minus 1h ठीक है हमने यह सभी values निकाल ली है h भी हमें पता है b minus a by n अब हम इसके अंदर सभी values बुट कर देंगे जो हमारी definition है तो a to b fx क्या है x dx limit h tend to 0h fa कितना आ गया है fa आ गया है a plus में fa plus h कितना है a plus h plus a plus 2h कितना है a plus 2h plus में last वाली term बनी है a plus n minus 1h ठीक है यह हमने सभी values यहां पूट कर दी है equal to limit h tend to 0h अब हम देख रहे हैं कि यहां a है a a सब में a है ठीक है तो a n times आ रहे है तो a into n लिख रहेंगे हम ठीक है a इसमें भी है इसमें भी है सब में n बार आ रहे है न क्योंकि देखो यहां 1h है 2h है यह n minus 1 है यह तो n minus 1 term होगी और एक यह होगी n minus 1 plus 1 तो total n terms होगी यहां n बार a रहे है तो a n आ जाएगा यहां देखो h यहां तो नहीं है यहां से शुरू है h अगर h common लेते हैं यहां पर तो 1 h common ले लिया है हमने इन सब में से तो h common लेने पर यहां 2 बचेगा और यहां common लेंगे तो n minus 1 बचेगा ठीक है इतना आ गया अब हमने यह वाला rule किया था वो हमने इसमें पुट करना है क्या rule था वो 1 plus 2 plus लेके n minus 1 का वो था n minus 1 and by 2 ठीक है यह rule हमने इसमें पुट कर देना ह limit h tend to 0 h an plus h इसका rule क्या है यह n-1 n by 2 ठीक है यह rule है और फिर हम क्या करेंगे यह h की multiply कर देते हैं limit h tend to 0 an h h की multiply कर दी h की multiply इसके साथ है तो यह n h है ठीक है इसकी से और 1 h की इसतर होगी तो n h minus h by में है 2 ठीक है अब n h क्या निकाला था हमने n h की value क्या है जो शुरू में निकाली थी b minus a है n h की value b minus a हम यहाँ पूट कर देंगे limit h tend to 0 n h की value है b minus a यहाँ भी b minus a और यहाँ भी b minus a b minus a minus h by 2 है अब क्या करेंगे h को 0 रखेंगे s tend to 0 है तो यह बन जाएगा a b minus a प्लस में यहाँ पर रखेंगे तो यह बन जाएगा 0 तो b minus a b minus a क्या बन जाएगा b minus a का square by 2 यह जो है इसका अंसर आ गया है चाहें तो हम b minus a इन में से कोमा निकाल सकते हैं ठीक है b minus a कोमा निकालेंगे तो यहाँ बचेगा a और यहाँ क्या बचेगा b minus a ठीक है और by 2 इसको solve कर लेंगे इसको solve करने पर क्या आएगा अगर यह solve करना है तो यह है b minus a और यह बन जाएगा 2a plus b minus a by 2 that is b minus a और 2a minus a a plus b by 2 नेक्स टेप में यह b minus a है यह भी b plus a है तो b square minus a square by b square minus a square by 2 हो जाएगा यह ठीक है राइट इसको इसे complete solve कर सकते हैं वैसे यहां तक भी answer आ जाएगा तो यह है इसका limit as a sum question number 1 जैसे जैसे आप और question करोगी तो आपको इसकी understanding और भी होती जाएगी जैसे हम करेंगे अब question number 2 question number 2 की statement क्या है question number 2 है 0 to 5 0 to 5 x plus 1 dx ठीक है इसको सबसे पहले a to b fx dx से compare कर लेंगे a to b fx dx से compare कर लेंगे तो fx कितना आ गया x plus 1 आ गया ठीक है a 0 है और b कितना है 5 है ठीक है और n h क्या होतता है b minus a होतता है question में तो b 5 है 5 minus 0 5 आ जाएगा यह ठीक है और हमें क्या निकालना होतता है f a निकालना होतता है f a plus h निकालना है f a plus 2 h निकालना है और fa plus n minus 1 h निकालना है question के coding fa क्या होगा fa, a कितना दिया हुए, 0 f 0 यानि x में यहाँ पे 0 रखना है तो 0 plus 1 बन जाएगा 1 f यह तो 0 है 0 plus h हो गया तो h रखना है यहाँ पे ठीक है, यह 0 है तो 0 plus h h हो गया x की जंग है, h रखेंगे तो यह बन जाएगा h plus 1 f, यह 0 यह 2h, तो यह बन जाएगा 2h plus 1 यह बन जाएगा f, यह 0 है तो n minus 1h तो यहाँ पे पुट करेंगे इसको n minus 1h plus 1 ठीक है, तो अब क्या है अब हम इसके इंदर क्या करेंगे, इसकी रूल लगाएंगे, जो की क्या होता है a to b f x 3x equal to h और रूल क्या होता है सबसे पहले तो limit h 10 to g होता है, h और अंदर क्या होता है प्लस के f a plus f a plus h easy है, रूल plus f a plus n minus 1h ठीक है, बार बार यूज करोगे, खुद से लिखोगे तो learn हो जाएगा limit h 10 to 0 h को h रखना है, f a की value हमने निकाल दिया क्या आई है, 1 f a plus h की h plus 1 plus में f a plus 2h की और लिख लगते हैं जो है 2h plus 1 और लास्ट वाली है n minus 1h plus 1 ठीक है, यही value आई है अब हम क्या देख रहे हैं इसके अंदर इसको नोट कर लो यह 1 है, इसमें 1 है इसके अंदर भी 1 है, इसमें भी 1 है 1 कितनी बार आ रहे है, n बार आ रहे है तो 1 into n हो जाएगा अब h, यह 2h है ऐसे ही, अगला 3h उतता तो h से common आएगा 1, 2, 3 और लास्ट में n minus 1 यही common आएगा ठीक है, अब है limit h tend to 0 h n plus में h इसका रूल अभी भी यूज किया था क्या होता है इसका रूल हाँ, n minus 1, n by 2 ठीक है, जितनी बार कुद लिखोगे तो वो learn हो जाएगा अब h को अंदर multiply कर देते हैं इसके बाद यह step लेते हैं तो यह बन जाएगा n h n h, इन दोनों की multiply है तो यह n h है और इस h की से होगी देखो, एक तो h यह है एक h यह है, तो n h minus h by हमें 2 ठीक है, अब हम n h की value रखेंगे n h की value कितनी है, 5 है न n h की value 5 रख देंगे यहाँ पर, तो यह बन जाएगा limit h tend to 0 5 5, 5, 5 minus h h by 2 now, अब क्या करेंगे h को 0 पुट करेंगे, और सब होगी है solve 5 यहाँ पर 0 करेंगे, तो 5 बन जे 25 बटे, 2 l लेंगे 2 10 plus 25 यह बन जाएगा 35 by 2, ठीक है इसका यह answer आजाएगा इसको एक तरह से और solve करते हैं इसकी जाज करते हैं कि हमारा answer ठीक है कि नहीं इसका integration हमें करना आता है x plus 1 का क्या होतता है integration x square by 2 plus x यह limit यह answer है ना इसका integration और यह 0 to 5 limit है अगर 0 to 5 limit हमें ऐसे put करनी होती है अगली exercise में भी आप देखोगे ठीक है पहले यह limit उट करेंगे तो यह बन जाएगा 5 का square 25 बटे 2 प्लस में 5 ठीक है फिर minus में minus में करेंगे इसमें उट करेंगे 0 minus में फिर यह limit उट करते हैं तो अब यह तो 0 हो गया अब एलशम लेंगे 2 25 प्लस 10 35 by 2 ठीक है तो यह इधर भी 35 by 2 आया है और ऐसे solve करने से इस तरह से आप अपनसर चेक कर सकते हैं तो मेरी वीडियो समझ में आ रही है अगर तो आप इनको लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो आप सारी वीडियो मेरी देख पाएंगे